नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश 28 जनवरी शनिवार दोपहर सवा एक बजे राजस्थान की बारह बड़ी खबरें। सबसे पहले एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। पीएम मोदी पहुंचे डबोक एयरपोर्ट, प्रभारी मंत्री जाट ने किया स्वागत। जूनियर बैच के आईएएस को कलेक्टर बनाने पर सीनियर्स ने जताई आपत्ति। मोदी के दौरे के बाद इलेक्शन मोड में आएगी भाजपा। एनसीसी की वार्षिक रैली को संबोधित करेंगे पीएम मोदी। पुलवामा में भारत जोड़ो यात्रा शुरू, महबूबा मुफ्ती भी शामिल। और अब खबरें विस्तार से। पीएम नरेंद्र मोदी शनिवार को दिल्ली से वायुसेना के विशेष विमान से शनिवार सुबह 10:45 पर महाराणा प्रताप एयरपोर्ट पहुंचे। करीब 15 मिनट रुकने के बाद मोदी हेलीकॉप्टर से भीलवाड़ा के लिए रवाना हुए। एयरपोर्ट पर स्वागत के लिए कई जनप्रतिनिधि मौजूद रहे। दरअसल प्रधानमंत्री मोदी भीलवाड़ा हेलीकॉप्टर से जाने का कार्यक्रम था, लेकिन प्रोटोकॉल के तहत अगर मौसम खराब होने के दौरान हेलीकॉप्टर से यात्रा नहीं होने पर सड़क मार्ग से जाना पड़े तो एयरपोर्ट पर गाड़ियों का एक्स्ट्रा काफिला मौजूद रहा। जूनियर बैच के आईएएस को जिला कलेक्टर बनाए जाने पर सीनियर बैच के अफसरों में नाराजगी सामने आई है। जूनियर बैच 2016 की आईएएस टीना डाबी, अमित यादव और रविंद्र गोस्वामी को तो कलेक्टर बना दिया गया, लेकिन उससे पहले के बैच के 2015 के कई आईएएस को अभी तक मौका नहीं मिला है। इस पर अफसर खुलकर बोलने से बच रहे हैं, लेकिन अपनी मांग मुख्यमंत्री तक जरूर पहुंचा दी है। प्रदेश में अभी तक वर्ष 2015 और 2016 के बैच के कुल 18 में से 8 आईएएस को जिले में कलेक्टर बनने का मौका मिला है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आसींद दौरे के बाद भाजपा का केंद्रीय नेतृत्व राजस्थान भाजपा की आगामी दिशा तय करने के लिए पेंडिंग मामलों पर काम शुरू करेगा। चुनावी साल में vasundhararaje की भूमिका तय करने, प्रदेश अध्यक्ष सतीश पूनिया के कार्यकाल के एक्सटेंशन और संगठन में कुछ बड़े पदों पर बदलाव जैसे फैसले होने हैं। असल में आसींद की सभा को मोदी की ओर से राजस्थान में चुनाव अभियान की शुरुआत के रूप में देखा जा रहा है। इसी साल दिसंबर में होने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर पार्टी अब अग्रेसिव मोड में आएगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज दिल्ली के करियप्पा परेड ग्राउंड में नेशनल कैडेट कोर की वार्षिक रैली को संबोधित करेंगे। एनसीसी इस साल अपना स्थापना का पचहत्तरवां वर्ष मना रहा है। मीडिया के मुताबिक एनसीसी के पचहत्तर साल पूरे होने के मौके पर पीएम मोदी पचहत्तर रुपए मूल्य का एक स्मारक सिक्का भी जारी करेंगे। न्यूज एजेंसी के मुताबिक कार्यक्रम शनिवार शाम पाँच पैंतालीस से शुरू होगा। कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा शनिवार सुबह पुलवामा जिले में अवंतीपोरा के चूरसू से शुरू हुई। यात्रा में पीडीपी चीफ महबूबा मुफ्ती हजारों महिलाओं के साथ शामिल हैं। प्रियंका गांधी के भी पहुंचने की उम्मीद है। यात्रा में शुक्रवार को सुरक्षा में सेंध लगने के बाद राहुल गांधी ने इसे रोक दिया था। कांग्रेस ने इसके लिए भाजपा को जिम्मेदार ठहराया था। झुंझुनू जिले की 301 पंचायतों में संचालित सरकारी विभागों में जहां हाई स्पीड इंटरनेट सेवा नहीं है, वहां 5 सरकारी दफ्तरों में बीएसएनएल की ओर से फाइबर कनेक्शन दिए जाएंगे। इनका पूरा खर्च राज्य सरकार उठाएगी। इस योजना के तहत जिले का पहला optical line terminal Chudi Ajitgarh panchayat में लगाया गया है। बीएसएनएल के महाप्रबंधक राकेश कुमार ने बताया कि इस ओएलटी के जरिए चूड़ी अजीतगढ़ सहित आसपास की पंचायतों को भी हाई स्पीड इंटरनेट सेवा मिल सकेगी।
नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने फतेह सागर और सज्जनगढ़ सेंचुरी के आसपास restaurant, hotel, marriage garden, banquet hall, खान पान के स्टॉल्स को लेकर आपत्ति जताई है। इन्हें नोटिस जारी किया गया। इसमें इको सेंसिटिव क्षेत्र में ध्वनि, प्रकाश और वायु प्रदूषण नियमों की अवहेलना पर चिंता जाहिर की गई है। यही नहीं, जिम्मेदार विभागों से चार सप्ताह में जवाब भी मांगा है। मामले की अगली सुनवाई बीस फरवरी को होगी। अलवर शहर के रोड नंबर दो पर दीपक ज्वेलर शोरूम पर दो लाख रुपए की सोने की चोरी करने वाले दंपत्ति का वीडियो सामने आया है। चोरी 26 जनवरी की दोपहर में की गई। ज्वेलर्स मालिक ने 27 जनवरी को स्टॉक मिलान किया, तब पता चला कि एक चेन नहीं है। सीसीटीवी फुटेज देखे तो पता चला कि दंपत्ति ने चेन को चुरा लिया। मुश्किल से एक सेकंड का समय भी चुरान में नहीं लिया। चोरी के तरीके से साफ है कि दंपत्ति शातिर चोर हैं। ज्वेलर दीपक ने बताया कि 26 जनवरी को दोपहर करीब तीन बजे के आसपास बिना नंबर की बाइक पर आए दंपत्ति ने इस वारदात को अंजाम दिया। राजस्थान के सरकारी कॉलेजों में 30 साल से लाइब्रेरियन पद के लिए भर्ती प्रक्रिया नहीं हो रही है। सरकार ने इन पदों पर भर्ती निकालने की घोषणा तो कर दी, लेकिन वित्त विभाग के बाद ये प्रक्रिया नियमों में उलझ कर रह गई है और स्वीकृति नहीं मिल पाई है। ऐसी स्थिति में प्रदेश के 460 कॉलेज में से तीन सौ चौंतीस में पद रिक्त हैं। महज 26 कॉलेज में लाइब्रेरियन कार्यरत हैं। बाड़मेर के सबसे बड़े पीजी कॉलेज में लाइब्रेरियन नहीं होने से साठ हजार पुस्तकों की सार संभाल नहीं हो रही है। हिमाचल कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष प्रतिभा सिंह के बयान से कांग्रेस में हड़कंप मच गया है। प्रतिभा ने यह कहकर सबको चौंका दिया कि कौल सिंह न हारते तो सुक्खू की जगह वो सीएम होते। प्रदेश अध्यक्ष के इस बयान के बाद एक बार फिर से कांग्रेस में एकजुटता की कलई खुल गई है। राजनीति के जानकारों की माने तो इससे कांग्रेस में गुटबाजी की चिंगारी और सुलग सकती है, क्योंकि दूसरा धड़ा इससे खुश नहीं है। चारधाम यात्रा की तैयारियां शुरू हो गई है। केदारनाथ धाम के कपाट 26 अप्रैल को और गंगोत्री यमुनोत्री के कपाट 22 अप्रैल को खुलेंगे। श्री बद्रीनाथ केदारनाथ मंदिर समिति ने इसकी जानकारी दी। वहीं बद्रीनाथ के कपाट 27 अप्रैल की सुबह सात दस पर भक्तों के लिए खोल दिए जाएंगे। अजमेर के कचहरी रोड पर स्थित अजमेर नंबर प्लेट की दुकान में शुक्रवार देर रात आग लग गई। आग लगते ही क्षेत्र में हड़कंप मच गया। सूचना मिलते ही दुकान मालिक, क्लॉक टावर थाना पुलिस व अग्निशमन विभाग की गाड़ियां मौके पर पहुंची और आग को बुझाने का प्रयास किया। करीब एक घंटे की मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया गया। आग लगने के कारण दुकान मालिक को चार से पांच लाख का नुकसान हुआ है। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।